आयुर्वेद के अनुसार कई प्रकार की दातुनों का उपयोग किया जाता है और विशेषकर नीम, बबूल, चिटचिटा, मौलश्री और मिसवाक जैसे वृक्षों की दातुनों का उपयोग सबसे श्रेष्ठ माना जाता है। तो इसमें एक मौलश्री वृक्ष है जिसका उपयोग दातुन बनाकर दांतों की सुरक्षा के लिए या दांतों को जो बीमारियां हैं उनको दूर करने के लिए इस दातुन का प्रयोग लाते हैं। तो ये मौलश्री की दातुन तक ही सीमित नहीं है, इसके पेड़ की छाल, इसकी पत्तियां, इसकी जड़, इसके बीज, इसके फल, फूल इत्यादि आयुर्वेद में अलग-अलग बीमारियों को ठीक करने के लिए उपयोग में लाए जाते हैं। तो आज हम बात करेंगे इस मौलश्री के फायदे, इसकी पहचान और नुकसान के बारे में। तो दोस्तों, मौलश्री को भी क्षेत्रीय भाषाओं में अलग-अलग नामों से जानते हैं, जैसे कि इसको संस्कृत में बाकुल, केशर, ब्रह्मानंद, स्त्री मुख मधु, हिंदी में मौलश्री, बाकुल, उर्दू में मौलश्री और इसका लैटिन नाम Mimusops elengi है। इसका वृक्ष करीब 20 से 35 फुट ऊंचा होता है। इसके पत्ते जामुन के पत्तों की तरह ही दिखाई पड़ते हैं। इसके फूल कुछ मटमैले रंग के सफेद हुए होते हैं। ये छोटे होते हैं और इसमें अत्यंत सुगंध आती है। इसकी सुगंध सूखने पर भी नहीं जाती है। इसके वृक्ष दो प्रकार के होते हैं, एक नर दूसरे मादा। जिस वृक्ष पर फल आते हैं वो मादा होती है और नर वृक्ष पर फल नहीं आते हैं। नर वृक्ष का फूल कुछ बड़ा और सफेद रंग का होता है। मादा वृक्ष का फूल कुछ सिंदूरी रंग का होता है, उसका फल पीले रंग का आता है। हर एक फल में एक एक बीज निकलता है। ये वृक्ष भारतवर्ष के प्रायः सभी बगीचों में या जो खेत खलिहान है या जो गार्डन है उसमें लगाया जाता है, क्योंकि ये साल के बारह मास हरा भरा दिखाई पड़ता है। इसके पत्ते साल के बारह मास इस पर रहते हैं, इसलिए ये गार्डन में प्रायः हर जगह लगाया जाता है। आयुर्वेदिक मतानुसार मौलश्री की छाल कुछ कड़वी, मीठी, शीतल, हृदय को बल देने वाली, अग्निवर्धक, कृमिनाशक और संकोचक होती है। मसूड़े और दांतों की बीमारियों में ये बहुत उपयोगी होती है। पित्त विकार को ये दूर करती है। इसके फूल मीठे, स्कंद कसैले, शीतल, आंतों का संकोचन करने वाले, रुचिवर्धक, दांतों को मजबूती करने वाले होते हैं। इसके फल मीठे, चरपरे, स्कंद, आंतों का संकुचित करने वाले और बात को पैदा करने वाले होते हैं। इसके बीज हिलते हुए दांतों को मजबूत करते हैं और इसको सूंघने से अधशीशी का दर्द दूर होता है। इसकी छाल कसैली और पौष्टिक होती है। ये स्कंदक होती है।
छोटे बच्चों की कब्जियत होने पर आप इसकी बीजों की मगज को निकाल लें और थोड़े पुराने घी के साथ इसकी बत्ती बनाकर गुदा में रख दें और पंद्रह मिनट के बाद मल की कठोर गांठें घुलकर दस्त के साथ बाहर निकल जाती हैं। जिन स्त्रियों का गर्भ नहीं ठहरता है तो आप इसकी छाल का सेवन करवाएं तो कुछ दिन में ही इसका गर्भाशय शुद्ध होकर गर्भ धारण करने योग्य स्त्री हो जाती है। इसकी छाल का चूर्ण शंभाग शक्कर मिलाकर आप खिलाएं तो गर्भाशय से आने वाला पानी बंद हो जाता है। हृदय रोग में आप मौलश्री के फूलों का हार पहनाएं और इसके फूलों को सुंघाएं। इसकी आंतरिक छाल का आप काढ़ा बनाकर पिलाएं तो हृदय रोग में भी लाभ होता है। धातु रोग या प्रदर रोग होने पर आप मौलश्री की ताजे फूल एक तोला ले लें और बादाम की जो मगज़ है वो तीन दाने ले लें और तीन ग्राम आप मिश्री मिलाकर इसको सुबह और शाम दोनों टाइम में आप पिलाएं। ऊपर से एक तोला आप ठंडा पानी पिला दें। ऐसा करने से धातु विकार दूर होते हैं। अगर किसी के दांत समय से पहले हिलने लगते हैं तो आप कुछ दिनों तक इस औषधि का लगातार सेवन करें तो उसके दांत मजबूत हो जाते हैं। छोटे बच्चों की खांसी होने पर आप इसके ताजे फूल दो तोला एक तोला पानी में भिगोकर रात भर आप रख दें और सुबह उस पानी को छानकर बच्चे को पिला दें। इसी प्रकार आप छः सात दिन ऐसा करें तो उनकी खांसी चली जाती है। और मुख रोग या मुंह पका, मुंह में छाले होने पर मौलश्री, आंवला और खैर इन तीनों वृक्षों की आप छाल ले लें और इसका काढ़ा बना लें और दिन में तीन से चार बार आप कुल्ला कराएं तो मुंह के छाले, मसूड़ों की सूजन या मुंह पका बीमारी, मुंह से बदबू आना, कई प्रकार की मुंह की जो बीमारियां हैं वो तत्काल दूर हो जाती हैं और इसका सेवन करने से दांतों में बहुत मजबूती आ जाती है। तो इसी प्रकार इस मौलश्री के बीजों की गिरी का उपयोग बवासीर जैसे रोग में किया जाता है। हमने कई मरीजों को करा के देखा है जो काफ़ी इफेक्टिव और चमत्कारी है, बहुत ही जल्दी रिजल्ट दिखलाता है। तो इसके उपयोग करने की विधि कुछ इस प्रकार है। आप इसके बीज ले लें इक्कीस नग जो कि तीन ग्राम हो जाते हैं और आप काली मिर्च ले लें ग्यारह नग, इसको आप बारीक करके पीस लें और पीसने के बाद आप एक केला ले लें और केले के अंदर आप एक चीरा मारकर उसके अंदर रखकर आप खिला दें और इसको खिलाने के बाद छः घंटे उस मरीज को बैठना नहीं होता है, उसको लगातार घूमना या चलना होता है। तो इस प्रकार उसको पूरे दिन भी कुछ खाना नहीं होता है और छः से सात घंटे के बाद उसको मौसमी का रस पीना होता है।
इस प्रकार आप इसकी एक खुराक एक दिन में दी जाती है। अगर उससे आप फ़ायदा ना हो तो दूसरी खुराक एक हफ्ते के बाद दी जाती है। तो इसको सेवन करने के बाद उसको जो बवासीर के मस्से हैं वो भी ठीक हो जाते हैं और अदर जो प्रॉब्लम है बवासीर की वो भी ठीक हो जाती है। तो एक से दो खुराक में ही बवासीर जड़ से समाप्त हो जाती है। तो इसमें आपको तला भुना और गर्म चीज़ों का सेवन बंद होता है। इस प्रकार आप इस मौलश्री के बीजों का भी सेवन कर सकते हैं। तो इस मौलश्री के जो बीज है वो पंसारी या जो जड़ी बूटी विक्रेता है उनके पास बोरशल्ली या काबुल या मौलश्री के बीज के नाम से मिल जाते हैं, तो आप इसको ले सकते हैं। और एक विशेष बात, जब भी आप इस मौलश्री के गिरी का सेवन जब करें तो डायरेक्ट काली मिर्च के साथ चबा के ना लें, ना तो आपका गला पूरा छिल जाता है। किसी किसी लोग ने पहले ऐसे ही खा लिया था तो उनको गला पकड़ लेता है और उनको उल्टी या पलटी भी हो सकती है। जब आप केले में रख के इनके बीजों की गिरी खिलाते हैं ना तो आपको उल्टी आती है, ना गला पकड़ता है, ना गला ही छिलता है। तो इस प्रकार आप इस मौलश्री की गिरी का जो सेवन है बवासीर में कुछ इस प्रकार कर सकते हैं। तो जितनी ही मात्रा बताई गई है और जिन बीमारियों में बताई गई है आप उतनी मात्रा में कर सकते हैं। अगर किसी विशेष बीमारी में इस मौलश्री का उपयोग करना चाहते हैं तो आप अपने नज़दीकी जो वैद्य हैं, डॉक्टर हैं, चिकित्सक हैं या जड़ी बूटी जानकार हैं, उनकी निगरानी में आप उपयोग में कर सकते हैं। तो वैसे तो ये जड़ी बूटी या जो।